हेलो फ्रेंड्स, और आप लोग कैसे हैं? तो आज हम बनाएँगे हरे मटर की इडली और कितनी सॉफ्ट और ये चटनी के साथ मैं दिखा रही हूँ और कितनी मुलायम बनी है और बहुत ही सॉफ्ट और बहुत अच्छी बनी थी। तो आप लोग इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा और आप लोग नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन दबाइएगा और मेरा वीडियो शेयर करिएगा। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। तो हमने लहसुन, हरी मिर्च, काली मिर्च, टमाटर, धनिया और एक कटोरी सूजी और खट्टी दही है और काला नमक है और ये मटर हमने लिया है एक कटोरी। तो ये मटर को हम गैस पे रख दे रहे हैं उबलने के लिए। तो ये मटर को हम उबाल के बनाएँगे, कच्ची मटर से हम नहीं बनाएँगे इडली, नहीं तो उसमें कच्चापन का स्वाद आने लगता है। तो हम इस मटर को रख दिए हैं, अच्छे तरीके से उबल जा रही है और खूब अच्छे तरीके से पक जाएगी, तब हम उसको बाहर निकालेंगे। दूसरी तरफ ये मैं धनिया, अदरक, हरी मिर्च और लहसुन और हरा टमाटर हमने लिया है। अरे थोड़े कच्चे हैं तो ये हरे टमाटर हैं और थोड़ा सा नमक अपने टेस्ट के अनुसार लिया है। तो अब हम इसको मिक्सी में पीस ले रहे हैं और इसको पीस के हम बाहर निकाल लेंगे। तो ये हरी मटर इडली उधर बनेगी और इधर ये हरी धनिया, टमाटर, लहसुन, अदरक की चटनी। तो ये मटर अच्छे तरीके से पक गई है तो इसको हम पानी निकाल दिए हैं। ये गर्म है अभी, इसको थोड़ा ठंडा होने के बाद हम मिक्सी में ये पीस लेंगे और पीसने के बाद इसको हम बाहर निकाल लेंगे, इसका पेस्ट बनाएँगे। ये देखिए अच्छे तरीके से हमने इसको पीस के इसका पेस्ट बाहर निकाल लिया है और ये इडली बहुत ही अच्छी बनी थी, बहुत सॉफ्ट बनी थी। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और बच्चों को खाने दी में दीजिएगा। और दूसरी तरफ ये धनिया, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और ये टमाटर उसी जार में हम इसको पीस ले रहे हैं।
और आप लोग कमेंट करके हमें बताइएगा कि आप लोग को एक ऐसी मेरी इडली बनी है। ये काली मिर्च भी हमने लिया है थोड़ा सा, और ये थोड़े पके टमाटर हैं। इसको जो है हम पीस लेंगे। पीसने के बाद हम उसी इडली में डालेंगे इसका पेस्ट। और ये काला नमक है। तो आप लोग थोड़ा मेरा वीडियो पाँच मिनट तक देख लिया करिए। ये देखिए हमने पीस के उसी में मिला लिया है, जिसमें हरी मटर हमने रखा था भगोने में। ये गांव की खट्टी दही है जो घर में मिलती है, गाय और भैंस घर में जब होते हैं तो वो खट्टी दही है। तो ये थोड़ा हम इसको इसी में एक बार घुमा देंगे तो ये पतला हो जाएगी। ये देखिए पतली हो गई ना मट्ठे की तरह। अब इसको हम इसमें डाल के अच्छे से चला दे रहे हैं। और ये घर की दही खट्टी हो गांव वाली जो होती है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट इसका आता है। और आप जो नॉर्मल दही मिलती है आप इसको भी ले सकते हैं, घर पे जमा सकते हैं। तो हमने एक कटोरी सूजी लिया है। अब इसको हम अच्छे से मिला देंगे। इसको चलाते रहेंगे थोड़ी देर ताकि इसमें गुठली ना पड़े। अब इसमें हमने अपने टेस्ट के अनुसार नमक डाल दिया है। थोड़ा सा हमने एक चुटकी खाने वाला सोडा डाला है। इससे ये होगा ना, अच्छे तरीके से ये उठ जाएगा और बहुत अच्छी सॉफ्ट मुलायम इडली बनेगी। तो हमने इसको 20 से 25 मिनट के लिए ढक के रख दिया था और ये अब अच्छे तरीके से फूल गई है। तो हमने इडली का सांचा लिया है, उसमें हम नीचे थोड़ा सा रिफाइंड लगा दे रहे हैं, इसमें लगा दे रहे हैं एक एक करके सारे में। और अब मैं उसमें एक एक करके थोड़ा थोड़ा डाल दे रही हूँ।
इसी तरह सारे इडली के जो खाने हैं, मैं डाल के इसमें रख दे रही हूँ। जितना इसमें आ रहा है छोटे छोटे हैं मेरे इडली के सांचे। तो हमने एक भगोने में पानी रख दिया है, नीचे वो उबलने लगा है। तो उसमें ये इडली का सांचा हमने डाल के बंद, ढक के रख दिया है। और इसको दस मिनट बाद देखेंगे निकाल के। ये देखिए दस मिनट हो गया है। और कितने अच्छे तरीके से ये फूल के गई हैं। और मैं एक एक करके आपको बाहर निकाल के दिखा रही हूँ, ये देखिए। एक एक इडली मैं निकाल ले रही हूँ अच्छे तरीके से। और बहुत अच्छी तरीके से ये निकल जा रही हैं। और कितनी अच्छी फूली हैं ये सारी इडलियाँ। तो हरे मटर की इडली आप लोग ज़रूर बनाइएगा। लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और धनिया की चटनी और ये हरी मटर की इडली और इसके साथ दही। आप लोग इसको बनाइए, खाइए और बच्चों को भी खिलाइए। और मेरा थोड़ा ही समय बाकी है, आप लोग मेरा वीडियो शेयर करिए, मेरी हेल्प करिए और कमेंट करके बताइए कि आप लोग को मेरी हरी मटर की इडली कैसे लगी। नमस्ते दोस्तों।